हेलो स्टूडेंट्स, class 10th वालों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आपके सामने लेकर के आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फिजिक्स, chemistry, बायोलॉजी तीनों सब्जेक्ट का मैं मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव प्रश्न बताने वाला हूं। और जितने भी प्रश्न हैं इसमें सारे के सारे 2017 में पूछे गए हैं, ठीक है। तो जो पूछे गए हैं वो क्वेश्चन ज़्यादा आने के चांसेस बने रहते हैं, इसलिए आप देख लेना। और आपको भी पता होगा कि इनमें से कितने क्वेश्चन आपको पहले से याद था और कितने क्वेश्चन नहीं याद था। तो आइए सबसे पहले हम बात करते हैं फिजिक्स चैप्टर में। तो फिजिक्स चैप्टर में मैंने पहला प्रश्न लिया है कि प्रकाश की किरण गमन करती है। ऑप्शन ए में है सीधी रेखा में, ऑप्शन बी टेढ़ी रेखा में, और ऑप्शन सी किसी भी दिशा में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। देखो भाई, इसका जो सही आंसर है हमेशा सीधी रेखा में, यानी प्रकाश की जो किरण होती है हमेशा जो गुजरती है ना, गमन जो करती है, चलती है, वो सीधी रेखा में ही चलती है। तो option A is the right answer. इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक हम, अ, दो की ओर। तो दो में यहाँ पे दिया गया है कि, अ, हजामत के लिए किस दर्पण का उपयोग होता है, है ना। ऑप्शन ए में है अवतल दर्पण, बी में उत्तल दर्पण, और सी में है समतल दर्पण, और डी में इनमें से कोई नहीं। तो देखो भाई, दूसरा का जो सही आंसर है ऑप्शन ए ही होगा, इसका सही आंसर यानी अवतल दर्पण, ठीक है, दूसरा का अवतल दर्पण होगा। इसी प्रकार प्रश्न क्रमांक तीन में आप देख सकते हैं लिखा गया है सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है। सर्च लाइट जो देखते हैं जैसे बिल्कुल मतलब टॉर्च होता है ना, तो ये जो सर्च लाइट होता है वो ये बड़े पैमाने पे होता है, इसका फोकसिंग जो होता है ना वो ज़्यादा होता है। तो ये पूछ रहा है कि प्रश्न क्रमांक तीन में कि सर्च लाइट का परावर्तक सतह होता है कैसा होता है, उत्तल दर्पण या अवतल या समतल, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो भाई, तीसरा का जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा option B, option B the right answer. तो ऑप्शन बी में आप देख सकते हैं अवतल, ठीक है, अवतल होता है सर्च लाइट का परावर्तक सतह, ठीक है। इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक फोर की ओर। तो फोर में दिया गया है निम्नलिखित में से किसका उपयोग खाना बनाने वाले ईंधन में नहीं होता है, यानी खाना जब हम बनाते हैं तो उस ईंधन में कौन नहीं होता है, सी, सी एन जी या फिर एल पी जी या बायोगैस या कोयला, भाई कौन नहीं यूज होता ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो भाई, चौथा का जो सही आंसर होगा option A C N G. ये जो होता है सी एन जी, इसका यूज नहीं होता है, एल पी जी का यूज हम करते हैं, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस का, ये बाकी सब का यूज हम करते हैं, ठीक है। पांचवा में आप देख सकते दिया गया है यहाँ पे कि डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को किस ऊर्जा में, अ, परिणत कर देता है, यानी किस ऊर्जा में बदल देता है डायनेमो। तो ऑप्शन ए में है ध्वनि ऊर्जा, ऑप्शन बी में विद्युत ऊर्जा, ऑप्शन सी में है सौर ऊर्जा, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों, देखो भाई पाँच का जो सही आंसर होगा वो होगा option B, option B the right answer, ठीक है, यानी विद्युत ऊर्जा। आइए अगला प्रश्न लेते हैं, प्रश्न क्रमांक हम आगे की ओर चलते हैं।
तो आगे हमारे पास है प्रश्न क्रमांक छः में आप देख सकते हैं, लिखा गया घरों में विद्युत से दुर्घटना किसके कारण होती है? यानी घरों में जब विद्युत रहती है लगा हुआ, ठीक है, बिजली, तो उसमें दुर्घटना किसके कारण होती है? फ्यूज तार से या शॉर्ट सर्किट से या उच्च धारा प्रवाह करने से, या इनमें से कोई नहीं। तो देखो भाई, इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, शॉर्ट सर्किट। यानी जब शॉर्ट सर्किट होती है, शॉर्ट वगैरह लगती है, तो यही दुर्घटना होती है, ठीक है। तो प्रश्न क्रमांक छः का जो सही answer option B the right answer, short circuit. प्रश्न क्रमांक सात की ओर चलते हैं। सात में दिया गया कि आँख का व्यवहार होता है, यानी जो हम लोगों का आँख होता है उसका व्यवहार कैसा होता है, अवतल दर्पण की तरह या फिर उत्तल दर्पण की तरह या समतल दर्पण की तरह, या इनमें से कोई नहीं। तो मैं आपको बता दूं दोस्तों कि सात का जो सही आंसर होगा दोस्तों, देखो सात का सही आंसर होगा option B, option B the right answer होगा, उत्तल लेंस की तरह होता है, उत्तल लेंस की तरह व्यवहार करता है हमारा आँख, क्योंकि आँख में जो लेंस पाया जाता है ना वो उत्तल लेंस ही पाया जाता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। आइए प्रश्न क्रमांक हम एक की ओर चलते हैं अब रसायन विज्ञान में, ठीक है, chemistry में। तो chemistry में देख सकते हैं पहला प्रश्न हमारे पास है कि खड़िया का रासायनिक सूत्र क्या है। अब बताइए खड़िया का रासायनिक सूत्र क्या होगा दोस्तों, इसका सही आंसर बताओ। देखो मैं सबका ऑप्शन पढ़ देता हूँ। ऑप्शन ए में M G C O three, option B में सी ओ, ऑप्शन सी में है C A C O three, option D में है C A into O H, sorry C A into H C O three का होल टू आई जे, ठीक है। तो देखो भाई इसका जो सही आंसर होगा ना option C is the right answer होगा, सी ए सी ओ थ्री, ठीक है, कैल्साइट। आइए इसी प्रकार हम चलते हैं प्रश्न क्रमांक दो की ओर। तो दो में दिया गया है सी ओ ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, ठीक है, सी ओ ओ एच अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं, एल्डिहाइड, अम्ल या कीटोन या ईथर। तो देखो भाई दूसरा का जो सही आंसर होगा option B is the right answer, ठीक है, ऑप्शन बी द राइट, अम्ल इसका आंसर होगा, ठीक है। तीसरा में हम देख सकते हैं लिखा गया है कि किसी भी अम्लीय विलयन का पीएच मान होता है। अब कोई भी अम्ल है उसका जो पीएच मान कितना होता है, ठीक है, तो सात के बराबर या सात से अधिक या सात से कम या कोई नहीं। तो देखो भाई अम्लीय विलयन का जो पीएच मान होता है ना वो होता है सात से कम, ठीक है, सात से कम अगर रहेगा तो अम्ल होगा और सात से अधिक रहेगा तो क्षार होगा और सात के बराबर रहेगा तो वो उदासीन कहलाता है। यानी तीसरा का सही answer option C the right answer. आइए चौथा की ओर चलते हैं। तो चौथा में दिया गया कि पारे का अयस्क है, बॉक्साइट है या हेमेटाइट है या मैग्नेटाइट या सीनेबार है। तो पारे का अयस्क क्या होगा दोस्तों, इसका सही आंसर क्या होगा? तो देखो भाई चौथा का सही आंसर होगा option D is the right answer, cinnabar, ठीक है।
आइए प्रश्न क्रमांक फाइव की ओर चलते हैं। तो फाइव में दिया गया है एक अनुसूत्र परंतु विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक कहलाते हैं। ठीक है, एक अनुसूत्र परंतु विभिन्न संरचना सूत्र वाले यौगिक क्या कहलाते हैं? ऑप्शन ए में बहुलक, ऑप्शन बी में अपरूप, ऑप्शन सी में है समावयवी, ऑप्शन डी में है कोई नहीं। तो पाँच का सही आंसर क्या होगा दोस्तों? देखो पाँच का सही आंसर होगा दोस्तों ऑप्शन इसका जो होगा सही समावयवी होगा, ठीक है, समावयवी यानी option C the right answer, ठीक है। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक छः की ओर। तो छः में दिया गया है निम्नांकित में कौन प्रबल अम्ल है, ठीक है, प्रबल अम्ल कौन है? H two S O four या एच सी एल या एच एन ओ थ्री या सभी, कौन होगा इसका सही आंसर? तो देखो भाई सिक्स का सही आंसर होगा option A H two S O four, ठीक है, हाइड्रोजन सल्फेट, ठीक है। प्रश्न क्रमांक हम चलते हैं सात की ओर। तो सात में दिया गया है कि आधुनिक आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या कितनी है, ठीक है, यानी नए आवर्त सारणी में क्षैतिज कतारों की संख्या कितनी है भाई, अठारह है या सात या सोलह या दस। तो देखो भाई सात का सही आंसर होगा option B the right answer, यानी सात। आइए हम बायोलॉजी की ओर चलते हैं, यानी जीव विज्ञान की ओर। तो जीव विज्ञान में देख सकते हैं पहला प्रश्न है रक्त का थक्का बनाने में सहायक होता है, यानी जब हमारा हाथ कट जाता है या उंगली थोड़ा सा कट जाता है तो देखते होंगे कि ब्लड जम जाता है, तो जमना यानी थक्का बनाना, तो कौन सहायक होता है उसमें, लाल रक्त कोशिका या श्वेत रक्त कोशिका या रक्त बी बिंबाणु या कोई नहीं। तो देखो भाई पहला का जो सही आंसर होगा दोस्तों ना जीव विज्ञान में देख सकते हो, तो पहला का सही आंसर होगा option A the right answer, लाल रक्त कोशिका, ठीक है। आइए प्रश्न क्रमांक दो की ओर चलते हैं। दो में दिया गया है कि वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं, ठीक है। वृक्क यानी किडनी, गुर्दा, इसकी संरचनात्मक, संरचनात्मक मतलब उससे मिलकर के बना, क्रियात्मक मतलब उसमें कार्य करता है, ठीक है, किससे मिलकर के बना होता है, ग्लोमेरुलस से या फिर बोमेन कैप्सूल से या फिर मूत्रवाहिनी से या फिर नेफ्रॉन से। तो भाई देखो दूसरा का सही आंसर होगा option D the right answer, nephron से बना होता है, इसीलिए नेफ्रॉन को वृक्क की संरचनात्मक एवं क्रियात्मक इकाई भी कहते हैं, ठीक है। प्रश्न क्रमांक तीन में देख सकते हैं लिखा गया है कि एक कोशिकीय शैवाल में जल का परिवहन द्वारा होता है, डैश द्वारा होता है, खाली स्थान में पूछ रहा है, परासरण द्वारा या विसरण द्वारा या अवशोषण द्वारा या रसारोहण द्वारा। तो एक कोशिकीय शैवाल में जल की परिवहन जो होती है भाई देखो तीसरा का जो सही आंसर होगा ऑप्शन बी यानी विसरण द्वारा होता है, ठीक है।
प्रश्न क्रमांक फोर की ओर चलते हैं तो फोर में आप देख सकते हैं लिखा गया है कि मस्तिष्क उत्तरदायी है। अब बताइए मस्तिष्क जो हमारा माइंड है किसके लिए उत्तरदायी है? सोचने के लिए, हृदय स्पंदन के लिए, या शारीरिक संतुलन के लिए, या डी सभी के लिए? तो देखो भाई फोर का सही आंसर होगा दोस्तों option A is the right answer, ठीक है। ये होगा सोचने के लिए, ठीक है। जो भी हम सोचेंगे, ठीक है, वो मस्तिष्क से ही सोचते हैं, राइट। इसी प्रकार चलते हैं पांचवा, पराग कोश में होता है, पराग कोश में होता है, क्या होता है पराग कोश में? ऑप्शन ए में पंखुड़ी, ऑप्शन बी में बीजाणु, ऑप्शन सी में अंडप और ऑप्शन डी में परागकण। इसका सही आंसर क्या होगा दोस्तों बताओ। तो देखो पाँच का जो सही आंसर होगा दोस्तों option D is the right answer, ठीक है। ऑप्शन डी में आप देख सकते हो परागकण, परागकोश में क्या पाया जाता है? परागकण पाया जाता है, इस बात को ध्यान रखना। इसी प्रकार चलते हैं प्रश्न क्रमांक छः में। तो प्रश्न क्रमांक छः में आप नीचे देख सकते हो कि एक वयस्क मनुष्य के कितने दांत होते हैं, यानी एक जो इंसान संपूर्ण रूप से जवान हो जाते हैं तो उनके मुंह में कितने दांत होते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो देखो भाई इसमें अट्ठाईस, तीस, बत्तीस, चौंतीस, चौंतीस तो होगा ही नहीं, तीस होता है, अट्ठाईस भी होता है और बत्तीस भी होता है। लेकिन जब इंसान पूर्ण रूप से जवान हो जाता है तो उसके मुंह में कितना दांत रहता है, तो बत्तीस दांत रहता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। और आपको किसी किसी के बुक में ना यार चौंतीस दिया होगा, चौंतीस वो गलत होगा, बत्तीस ही होता है, ठीक है। तो I hope कि यह समझ गए होंगे दोस्तों। ये वीडियो आपको कैसी लगी, अगर पसंद आया तो लाइक करना, दोस्तों को भी शेयर करना। धन्यवाद दोस्तों।